वे लगातार नए क्रिश्वी कानूनों को लेकर किसानों का अल्ला बोल जारी है इसी कड़ी में शाह जहापुर से हमारे संवधाता लोकेश हमारे साथ जो चुके लोकेश शाह जहापुर में सिती क्या कुछ कह रही है और लगातार जो किसान है वो कूछ करने की तयारी में ज तो करके और यहां से सहाजापूर से दिल्ली के लिए कूच करेंगे अभी यहां पे एकत्री तोरे और सभी किसान रियसल भी कर रहे हैं जी बिलकुल एक बार तस्वीरों के जरे दिखाई आप किस तरीके की इस्तिति वहां पर बनी हुई है पुलिस की तरफ से क्या कुछ इं पूर्छ पूर्च उस्तिति दिखाए कि किसी हैं रहें और खिशान के लगभग 300 के शम्तिंगर की तेंस्टिंग संगत ने जो कि किसान अंदॉल नुम्हें एक साथ एक टिट हुए जहां पर हरियाना पूर्टापर कल भी हनमान बेनिवाल को और किसानों को को रोक लिया और आज भी यहाँ पे पुलिस के साथ बड़ी संक्या में किसान मोजूद है और राजस्थान पुलिस यहाँ पे इस्तिती संबाले हुए बिल्कुल और राजस्थान से भी भारी मात्रा में जो किसान है वो दिल्ली की ओप पूच कर रहे हैं बिल्कुल अगर आप किसान से अगर बात करने चाहेंगे तो इनका क्या क्या अगर रहेगा किसान से बात ही करता हूं जी प्रीति बिल्कुल ओकेश चलिए आपको शुक्रिया तमाम जौनकारी देने के लिए तमाम अपडेट हम आप से लेते रहेंगे कपासेडा बॉर्डर से भी हमारे समलाता देवेंद्र हमारे साथ जोड़ चुके बॉर्डर पर स्थिती क्या कुछ बनी हुई है अधेका बिल्कुल जस तरह से साजयापूर में जो स्थिती बनी हुई है और वहां से दिल्ली की तरफ जो किसान कूच कर रहा है निशित और पर उनको हरियाडा में रोकने के लिए आप पूरी तरह से बैरिकेटिंग की गई है और नेशनल हाइवे एट पर किसी तरह की जो बाधा ना आ है किस तरह से लोगों को प्रेशन ना हो इसको मंतर रज़र र में राइस्थान से जरूर वहां से निकाला जा सकता है लेकिन हरियाडा में इन किसानों को रोकने की कोशिश की जाएगी क्योंकि पूरी तरह से हाइवे बाधित हो सकता है और यदि वो आगे की तरफ बढ़ते हैं तो निशित तोर पर पच्चगाओं और रेवाडी के बा इसकी तरफ से भी तमाम बंदोबस्त बॉर्डर पर किये गए हैंनि कि सभी जगह पूरी तरह से पुलिस मुस्तेज नजर आ रही है साधी साथ किसानों ने साफ कर दिया है कि 12 तारी को जिस तरह से टोल फ्री करने का जो ऐलान किया था फैसला लिया था उसके बाद 14 तारी क सभी जिला प्रिशाशन अधिकारी और तमाम जो मंत्री हैं सरकार में उनके उनका घेराव किया जाए तो उसको लेकर भी पूरी तरह से इंटरनली जो स्कूर्टी है वो पूरी तरह से मुस्तेज नजर आ रही है तो कही ना कहीं ये कोशिश है क्योंकि जो बड़ी संक्या म अब पंजाब और राइस्थान से जो किसान दिल्ली की तरफ कूच कर रहे है तो उनको आगे ना ने दिया जाए को फिरी किया गया कई जोगों पर तो कई जोगों पर हमने देखा अगर हम फरीदबाद की बात करें पलवल की बात करें तो वहाँ पर टोल फ्री नहीं थे लेकिन कल 14 तारिक यानि की 14 दिसंबर को भूख हर्ताल पर किसान रहेंगे ऐसे में ये कहा जा सकता है कि अब हजारों की संख्या में तमाम राज्ये से जो किसान है वो एक जुट हो रहे हैं और सीरे तोर पर ये कहना भी गलत नहीं होगा कि अब कहीं न कहीं आंदोलन को और मांगे सुत्र जो सरकार को सोपा था उस पर कहीं न कहीं सरकार ने कुछ मांगों को सहमती जताई थी लेकिन उसके बाद से किसानों का एक ही हट है सीधे तोर पर उनका ये ही कहना है कि किर्शी बिल को रद करना होगा वापस लेना होगा तब ही वो इसको आंदोलन को खतम कर लेकिन आप जिस तरह की पस्तितियां बंती जा रहे हैं किसानों की तरफ से लगातार ये फैसले लिये जा रहे हैं चाहे वो टॉल फ्री का हो अलाकि गुरुग्राम और फरीदवाद या हरियाना के दूसरे जिलों में इसका ज्यादा असर देखने को नहीं मिला था लेकिन आ किसानों की तरफ से लगातार दबाव बनाने का प्रियास किया जा रहा है लेकिन सरकार की तरफ से भी जो कहा गया था कि कुछ संशोधन हो सकते हैं उस पर मंथन जा रही है बाकी पर लेकिन किरिशे बिल अब वापस अभी नहीं होगा तो ये सरकार की तरफ से अपनी बात ह लेकिन किसानों की तरफ से यही एक कहा जा रहा है कि जब तक बिल वापस नहीं होंगे तब तक बिल्कुल देवे तो और देखने वाली बात होगी कि किसानों की भूख हड़ताल का कितना असर या फिर कितना दवाब सरकार पर बन पाता है